Untitled chapter, city hospital, Navya का वार्ड। वो लड़का नव्या के वार्ड के गेट पर खड़ा था। वो एक तक बस बेड पर पड़ी हुई नव्या को देख रहा था। वो लड़का धीरे कदमों से नव्या के करीब जाने लगता है, साथ ही उसकी हार्ट बीट भी बढ़ जाती है। वो लड़का नव्या के बेड के पास पहुंचकर नव्या के फेस को देखने लगता है। नव्या के फेस पर ऑक्सीजन लगा हुआ था और उसके माथे पर पत्तियां बंधी हुए थी। ये सब देखते ही उस लड़के के आंखों से एक कतरा आंसू बह जाता है। तभी नव्या धीरे धीरे अपनी आंखें खोलने लगती है, जिस देख वो लड़का जल्दी से उसका हाथ पकड़ लेता है। सिया हैरानी से व्हाट नव्या अर्थ से प्यार नहीं करती तो फिर क्यों उसने ये सब ड्रामा किया? करण सिया से मैंने कब कहा कि वो अर्थ से प्यार नहीं करती? सिया करण को घूरते हुए, तुमने अभी तो कहा को वो अर्थ के दोस्त अविनाश को पसंद करती थी। करण ड्राइव करते हुए एग्जैक्टली वो अविनाश को पसंद करती थी, पर प्यार उसे हमेशा से अर्थ से था। ये बात उसे बहुत बाद में पता चली। मैं नव्या और अर्थ एक ही कॉलेज में थे, वो दोनों सेम क्लास में और मैं उन दोनों का सीनियर था। नव्या की फैमिली में कोई नहीं है, जिस वजह से मुझे उसे काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन फील होता था, जिस वजह से हम दोनों बेहद करीब आ गए। मैं उसे अपनी बहन मानता हूँ। सिया अपना मुंह बनाते हुए मुझे उनकी लव स्टोरी सुननी है, ना कि तुम्हारी और नव्या की। सिया की बात सुनकर करण उसे घूर कर देखने लगता है, जिसे सिया चुप हो जाती है। वो लड़का नव्या से, नव्या तुम ठीक हो? नव्या अपनी धीरे आवाज में अ आ नव्या से बोला नहीं जा रहा था। वो लड़का नव्या का हाथ कसकर पकड़, हाँ नव्या मैं हूँ अक्ष, देखो मैं तुम्हारे पास आ गया, अब तुम्हें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, वो लड़का अक्ष ही था जो नव्या से मिलने आया था। नव्या अपनी हिम्मत जुटाकर अपनी कांपती हुई आवाज़ में त तुम अब क्यों आ आए हो कहते हुए उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। अक्ष उसे शांत करते हुए, शुश नव्या, इस हालत में तुम्हारे लिए रोना सही नहीं है। अक्ष नव्या के हाथों को चूमते हुए, मुझे माफ़ कर दो नव्या, मैं नहीं समझ पाया कि तुम मुझसे कितना प्यार करती हो। मैंने हमेशा तुम्हें ठुकरा कर तुम्हारे प्यार का मजाक बनाया है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। कहते हुए अक्ष की आंखें बहने लगती है। अक्ष आगे कहते हुए, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा। अक्ष में इतना कहा ही था कि तभी उसके कंधे पर कोई हाथ रखता है। अक्ष पलट कर देखता है। अक्ष अपने पीछे देखते हुए, करण तुम। करण अक्ष के कंधे पर हाथ रखे हुए, रिलैक्स अक्ष, नव्या ठीक हो जाएगी।
अक्ष करण से ये सब मेरी गलती है यार। नव्या मुझसे इतना प्यार करती रही और एक में जो हमेशा अपने जिद के आगे इसके प्यार को समझ नहीं पाया। तभी अक्ष के कानों में एक और आवाज़ आती है, अक्ष वक्त अभी भी है तुम्हारे पास, अगर तुम चाहो तो सब ठीक हो सकता। आवाज़ सुन अक्ष सामने देखता है जहां सिया खड़ी थी। अक्ष सिया को वहां देख थोड़ा हैरान हो जाता है। अक्ष सिया से, भाभी आप यहाँ? सिया नव्या के पास जाते हुए, मेरी देवरानी इतने दर्द में है तो मुझे तो आना ही था ना देवर जी। क्यों सही कहा ना देवरानी जी? कहते हुए सिया नव्या के पास पहुंच चुकी थी। अक्ष पलट कर सिया को देखता है और उसकी आंखें हैरानी में फैल जाती है। नव्या सिया को हक किए हुए बेड पर बैठी हुए थी और दोनों अक्ष को ही देख रहे थे। अक्ष हैरानी से, ये क्या तुम बिल्कुल ठीक हो नव्या? नव्या तपाक से, तो क्या मुझे ठीक नहीं होना चाहिए? अक्ष हड़बड़ा कर अंडस्को, नहीं मेरा मतलब ये नहीं है। अक्ष करण से, ये सब क्या है करण? करण बिना किसी भाव के, जो भी है तुम्हारे और नव्या के बीच की बात है। इतना कहकर करण सिया की तरफ बढ़ जाता है और उसका हाथ पकड़ वहां से जाने लगता है। करण एक कदम भी आगे बढ़ाए उसे पहले ही नव्या उसका हाथ पकड़ लेती है। करण नव्या को पलट कर देखता है जो इसे प्लेसिंग नजरों से देख रही थी। करण अपना हाथ नव्या के हाथ से छुड़वाते हुए, आगे की लड़ाई अब तुम्हें खुद अकेले लड़नी होगी। इतना कह लड़की करण सिया को लेकर वार्ड से बाहर निकल जाता है। वार्ड के बाहर निकलने ही सिया करण से, अकेला क्यों छोड़ा तुमने उन दोनों को? तुमने अर्थ का फेस देखा था, वो कितने गुस्से में था। कहीं वो गुस्से में नव्या को हट। करण सिया से, अर्थ चाहे जीतने भी गुस्से में हो वो नव्या को हट नहीं करेगा क्योंकि वो उसे प्यार करता है और जहां प्यार होता है वहां ये सब नहीं होता। सिया करण को देखते हुए, काश सब ऐसे ही होते। सिया के इतना कहते ही करण जो अब तक सिया को लेकर अपने कार तक आ गया था वो उसे पलट कर देखने लगता है। सिया कुछ पाल करण की आंखों में देखती है, उसके बाद कार में बैठ जाती है। करण भी दूसरी तरफ से जाकर कार में बैठ जाता है। कार के अंदर सिया करण से, वैसे तुम मुझे यहाँ क्यों लाए थे? करण ड्राइव करते हुए, मैं जानता हूँ तुमने कई बार मेरे फ़ोन में नव्या की कॉल देखी है, सो जाहिर सी बात है तुम्हारे मन में डाउट भी आया होगा, इसलिए मैं बस वो डाउट को ख़त्म करना चाहता था। मैं नहीं चाहता अब हमारे बीच कोई गलत फहमी रहे। सिया करण से, वैसे नव्या और अर्थ उन दोनों में प्रॉब्लम क्या है? मुझे अब तक समझ नहीं आया। करण ड्राइव करते हुए, अर्थ के मन में नव्या के लिए प्यार से पहले सिर्फ एक दोस्ती थी।
वो दोनों बेहद क्लोज फ्रेंड थे। अर्थ नव्या से प्यार करता था, वही नव्या अर्थ के बेस्ट फ्रेंड अविनाश को लाइक करती थी। मैं उसके लिए रेडी हूँ। सिटी हॉस्पिटल, नव्या का वार्ड। करण और सिया के जाने के बाद वार्ड में एकदम शांति छा जाती है। नव्या तिरछी नजरों से अर्थ को देख रही थी, जिसका चेहरा एकदम सर्द नजर आ रहा था, जिसे देख अंदर ही अंदर नव्या को बहुत डर लग रहा था। अर्थ जाकर वार्ड का गेट बंद करता है और फिर अपने कदम नव्या की तरफ बढ़ने लगता है, जिसे देख नव्या की आंखें हैरानी और डर से फैल जाती है। नव्या अपना सलाइया गटकते हुए अर्थ देखो, मैंने जो किया उसमें मेरी मजबूरी थी, मैं नहीं। इससे आगे नव्या कुछ कहती उसे पहले ही अर्थ उसके करीब आकर उसके होंठों पर अपनी उंगली रख देता है। दोनों एक दूसरे की आंखों में देखने लगता है। साथ ही नव्या की आंखों से आंसू बहने लगते हैं। नव्या को रोता देख अर्थ उसे जल्दी से अपने सीने से लगा लेता है, जिसे नव्या और जोर जोर से रोने लगती है। अर्थ नव्या का सर सहलाते हुए शुश शांत हो जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तुमने ये सब मजबूरी में किया, इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मैं हूँ। मेरी वजह से तुम्हें ये सब नाटक करना पड़ा। जब मैंने ये सुना कि तुम हॉस्पिटल में हो तब उस पल मुझे एहसास हुआ कि तुम मेरे लिए क्या हो। मैं सब भूल कर पगलों की तरह राजस्थान से मुंबई आया हूँ। ये एक एक पल मेरे लिए एक एक साल जितना था। मुझे तब एहसास हुए कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। अर्थ की आंखें नम हो जाती है। नव्या अर्थ के सीने में अपना सिर छुपाए हुए, मतलब तुमने मुझे माफ़ किया। अर्थ नव्या का सिर सहलाते हुए, माफ़ी तो मुझे तुमसे मांगनी चाहिए। तुम मेरा इंतज़ार करती रही और मैं तुम्हें तड़पता रहा। मेरा ईगो हमेशा मेरे प्यार पर भारी पड़ता रहा। जिस दिन तुमने ये कहा था कि तुम अविनाश को पसंद करती हो, उस दिन से मेरे अंदर का तुम्हारे लिए प्यार मेरे ईगो पर भारी पड़ता गया। नव्या सुबकते हुए पर बाद में मुझे रियलाइज हुआ ना कि मैं अविनाश को सिर्फ पसंद करती हूँ, प्यार तो मैं तुमसे करती हूँ। जब तुम मुझसे दूर हुए तब मुझे एहसास हुआ कि मैं तुमसे प्यार करने लगी हूँ। अर्थ आगे कहते हुए उसके बाद तुम आई मेरे पास अपने प्यार का इजहार किया पर मैं नहीं माना। मैंने खुद तुम्हें मुझसे दूर कर दिया। नव्या अर्थ से अलग होते हुए हमें तो खुद भगवान अलग नहीं कर सकता, तो तुम किस खेत की मूली हो। नव्या की बात सुन अर्थ के फेस पर स्माइल आ जाती है। अर्थ नव्या के बगल में बैठकर उसे कमर से पकड़ बिल्कुल अपने करीब कर लेता है।
जिसे नव्या अर्थ के सीने से जा लगती है। दोनों एक दूसरे की आंखों में देखने लगते हैं। अर्थ की नज़रें नव्या के कांपते हुए होठों पर पड़ती है, जिसे वो अपने गिरफ्त में ले लेता है, जिसे नव्या की आंखें कसकर बंद हो जाती है। इस एहसास के लिए दोनों कब से बेचैन थे। ये दोनों की फर्स्ट किस थी। अर्थ नव्या की कमर पर अपनी पकड़ कसते हुए उसे किस किए जा रहा था। वही नव्या के हाथ अर्थ के बालों में उलझे हुए थे। करीब 20 मिनट के लंबी किस के बाद दोनों अलग होते हैं। दोनों के फोरहेड आपस में जुड़ जाते हैं। नव्या लंबी लंबी सांसें लेने लगती है। उसके गाल भी लाल हो गए थे और उसकी नज़रें नीचे थी। उसे काफ़ी शर्म आ रही थी। वही अर्थ बड़े प्यार से नव्या का शर्माता हुआ फेस देख रहा था। रात का वक्त, करण और सिया का कमरा। सिया अपना फोन चला रही थी कि तभी अचानक करण वहां आता है और उसके सामने बैठ जाता है। करण को तू अचानक अपने सामने देख सिया उसे देखने लगती है। अगले ही पाल करण सिया को कमर से पकड़ अपने करीब कर लेता है। दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। करण सिया के कान में I am sorry. Siya Karan को ना समझी में देखने लगती है। सिया कुछ समझ पाए उसे पहले ही करण सिया के होठों को अपने गिरफ्त में ले लेता है, जिसे सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है, पर सिया इसका कोई विरोध नहीं करती। करण अपनी आंखें बंद कर सिया को किस करने लगता है। करण का हाथ सिया के कमर से होते हुए उसका पेट सहलाने लगता है। वही सिया अपनी आंखें बंद कर करण जो कर रहा था उसे फील करने लगती है। उसे आज ये सब अच्छा लग रहा था। सिया का हाथ करण के बालों में चला जाता है। करीब आधे घंटे के बाद करण सिया के होठों को छोड़ता है। सिया के लिप्स एकदम रेड हो गए थे और वो लंबी लंबी सांसें लेने लगती है। करण सिया के फोरहेड पर किसकर कमरे से बाहर चला जाता है। उसके जाने के बाद सिया अपना फोन उठाकर बाथरूम में भाग जाती है। बाथरूम में जाने के बाद सिया मिरर में अपना फेस देखती है जो रेड हो गया था। सिया जल्दी से किसी को कॉल करती है। दो रिंग में ही सामने वाला कॉल आंसर कर देता है। सिया ऑन कॉल, काव्या मुझे तेरी हेल्प चाहिए। काव्या जो जॉब ढूंढने इधर उधर भटक रही थी, वो कहती है हाँ बोलना, क्या हेल्प चाहिए। सिया गहरी सांस लेकर, करण ने मुझे अभी कुछ देर पहले किस किया।
काव्या सिया से तो ये तुम्हारी पहली किस थी? सिया अपने आप को मिरर में देखते हुए नहीं, इससे पहले ना जाने कितने ही बार मुझे करण ने किस की होगी, पर पता नहीं आज पहली बार मुझे वो किस अच्छी लग रही थी। काव्या सिया से तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये तो अच्छी बात है ना। सिया ऑन कॉल नहीं नहीं मुझे अभी तक अपनी फीलिंग समझ नहीं आ रही। काव्या सिया को समझते हुए मुझे लगता है अब वक्त आ गया है कि तू अपने रिश्ते में एक कदम आगे बढ़ाए। सिया हिचकिचाते हुए ये सही होगा अभी, मैं अब तक उसके लिए रेडी नहीं हूँ। काव्या काव्या ऑन कॉल उसके लिए कोई भी ऐसे रेडी नहीं होता सिया। वो एक पल है जब तू उस पल को एंजॉय करेगी तब तुझे खुद फील होगा कि तू रेडी है। इंडिया में करोड़ों ऐसी शादी है जिसमें बिना प्यार के शादी के अगले ही दिन वो सब हो जाता है। क्या वो लोग रेडी रहते हैं? तू और करण तो एक दूसरे को अच्छे से जानते हो, वो लोग तो जानते भी नहीं होते, और उसके बाद उन सब के बीच एक ना टूटने वाला रिश्ता जुड़ जाता है। अब ये तेरे पर है, तू क्या करना चाहती है? सिया ऑन कॉल हाँ, पर मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कैसे कहूँ करण को इस बारे में। काव्या सिया से किस बारे में? सिया थोड़ा शर्माते हुए अरे यही कि मैं इन सब, मेरा मतलब कि जो तू कह रही है। काव्या अपने सिर पर मारते हुए अब ये भी मुझे बताना होगा। सिया प्लीसिंग वॉइस में बता ना यार। काव्या ऑन कॉल नो, वो तेरा कॉल है तो तुझे ही हैंडल करना होगा। इतना कहकर काव्या कॉल कट कर देती है। सिया मुंह बनाते हुए फोन स्क्रीन को देखने लगती है। सिया अपने आप से अब मैं क्या करूं, मैं कैसे करण से कहूंगी ये सब। करण सिया के पीछे से क्या कहना है मुझसे वाइफी। सिया हैरानी से पीछे पलट कर तुम यहाँ क्या कर रहे हो? करण सिया की तरफ बढ़ते हुए ये मेरा कमरा है। सिया टपक से पर हम अभी बाथरूम में हैं। करण सिया की तरफ बढ़ते हुए बाथरूम मेरे ही कमरे में है वाइफ। कहते हुए करण सिया के एकदम करीब आ चुका था। करण सिया के दोनों तरफ के स्लैब पर हाथ रख खड़ा हो जाता है। दोनों का फेस एकदम क्लोज था। सिया झट से अपनी आंखें बंद कर लेती है। सिया अपने मन में ज़रूर अब करण मुझे किस करेगा, अब मैं उसे नहीं रोकूंगी, जिसे करण को समझ आ जाएगा कि मैं रेडी हूँ इस रिश्ते को आगे बढ़ने के लिए। यही सब सोचते हुए सिया आंखें बंद कर करण के किस करने का वेट करने लगती है। पर काफ़ी देर ऐसे खड़े रहने के बाद भी करण सिया को किस नहीं करता, जिस वजह से सिया अपनी आंखें खोल करण को देखती है जो वहां से जा चुका था। सिया अब वहां अकेली थी। अनटाइटल्ड चैप्टर। करण सिया कमरा। सिया गुस्से में वॉशरूम से बाहर आती है और करण को देखती है जो अपने लैपटॉप पर कुछ कम कर रहा था।
सिया अपने मन में जब सिर्फ काम ही काम करना था तो काम से ही शादी कर लेता, मुझसे करने की क्या ज़रूरत थी। करण सिया को देखकर कुछ कहा तुमने? करण की आवाज़ सुन सिया अपने होश में आती है और अपना सिर ना में हिला देती है। उसके बाद सिया बेड पर जाकर लेट जाती है। कुछ देर बाद करण भी अपना काम खत्म कर सोफे पर जाकर लेट जाता है। करण को सोफे पर लेटते देख एक बार फिर सिया का मुंह बन जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग सिया मिरर के सामने खड़ी होकर रेडी हो रही थी। उसने वाइट हॉट पैंट और ग्रीन क्रॉप टॉप पहना हुआ था और मेकअप के नाम पर हल्की सी लिपस्टिक लगाए हुए थी। करण सिया के पीछे से बोला, किसका कत्ल करने का इरादा है आज मिसेस करण ओबरॉय? करण की आवाज़ सुन सिया पलट कर देखती है। सिया एटीट्यूड के साथ सोच रही हूँ शुरुआत आपसे ही करूँ मिस्टर सियाबा। सिया की बात सुन करण के फेस पर स्माइल आ जाती है। करण अपने कदम सिया की तरफ बढ़ाते हुए, मेरा कत्ल तो आपने बहुत पहले ही कर दिया है, कहते हुए करण सिया के एकदम सामने आ चुका था। सिया करण की आंखों में देखते हुए बोली, वेल मैं बाहर जा रही हूँ काव्या से मिलने। इतना कहकर सिया करण के बगल से होते हुए वहां से निकल जाती है। सिया के जाते ही अचानक करण का हाथ अपने दिल वाली जगह पर चला जाता है। करण अपने सीने पर हाथ रखिए, कैसे फीलिंग हो रही है मुझे। आर डी मॉल। काव्या और सिया मॉल के एक कैफे एरिया में कॉफ़ी पी रहे थे। सिया सीरियस आवाज़ में, क्यों बुलाया मुझे यहाँ? काव्या सिया को देखते हुए, अब तक नाराज़ है? सिया कॉफ़ी पीते हुए, मैं कौन होती हूँ नाराज़ होने वाली। काव्या सिया के हाथ पर हाथ रख बोली, माफ़ भी कर दे सिया, तुझे तो पता है ना इस दुनिया में तेरे सिवाय कौन ही है मेरा, और अगर तू ऐसे बिहेव करेगी तो कैसे चलेगा। सिया काव्या को देखते हुए, ये सब तूने तब नहीं सोचा जब तू बकवास कर रही थी अपने बारे में। क्या कहा था कि कौन है तेरे इस दुनिया में, तू तो अनाथ है ना। काव्या नम आंखों से सिया। सिया काव्या को देखते हुए, ये तो तेरे शब्द है काव्या, में तो बस तुझे याद दिला रही हूँ, इसमें तुझे इतना बुरा क्यों लग रहा है। काव्या सिया से, वो सब मैंने विवान से पीछा छुड़ाने के लिए ही कहा था, मैं उसे पसंद नहीं करती सिया, पर वो मेरे पीछे पड़ा हुआ था, उसे पीछा छुड़वाने के चक्कर में मेरे मुंह से वो सब बकवास निकल गया था। सिया काव्या को देखते हुए, विवान तुझे सच में पसंद करता है Kavya, he loves you so much, उसकी आंखों में मैंने तुम्हारे लिए प्यार देखा है। काव्या सिया को देखते हुए, मैं उसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहती सिया, मैं विवान के बारे में कुछ फील नहीं करती, मैं तो यहाँ बस तुझसे सॉरी मांगने आई थी। सिया काव्या से, तुझे पता है मैं तुझसे ज़्यादा देर नाराज़ नहीं रह सकती।
सिया की बात सुन काव्या के फेस पर बड़ी सी स्माइल आ जाती है। काव्या सिया के पास जाकर उसे साइड हग करते हुए underscore thank you so much Siya. Siya Kavya को साइड हग करते हुए बस बस ज़्यादा इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है। काव्या वापस से अपनी जगह पर बैठते हुए मेरे दिल से बोझ उतर गया। कल रात तेरे कॉल के बाद मैंने सोचा कि तूने मुझे माफ़ कर दिया है, पर उसके बाद तेरे मैसेज ने मेरी गलत फहमी खत्म कर दी। सिया हंसते हुए मैं इमोशन में बहकर तुझे कॉल कर दिया था। बाद में जब मुझे याद आया कि मैं तुझसे गुस्सा हूँ तो मैंने तुझे तपाक से मैसेज कर दिया कि। श्रेया अपनी बात पूरी करती उसे पहले ही काव्य की मैं अभी भी तुझसे उतना ही गुस्सा हूँ जितना उस दिन थी। काव्या मुंह बनाते हुए ये पढ़ते ही मेरा मूड ऑफ हो गया था। उसके बाद तो तुझसे मिलना बनता था। सिया काव्या को देखते हुए, वैसे अब तू क्या कर रही है? अभी भी विवान के ऑफिस में? काव्या बीच में नहीं, मैंने वो जॉब छोड़ दी। तुझसे मिलने के बाद दो जगह इंटरव्यू है मेरा, मैं वहीं जाने वाली हूँ। सिया काव्या को समझते हुए तू शो है ना कि तेरे मन में विवान को लेकर कोई फीलिंग नहीं है। काव्या सिया को देखते हुए मैंने पहले भी कई बार कहा है सिया, मेरे मन में विवान को लेकर कोई फीलिंग नहीं है। सिया काव्या से पर तेरी आंखें हमेशा कुछ और ही कहती है। काव्या बात बदलते हुए ये सब छोड़ ये बता अपनी मोम के पास कब जा रही है? शादी के बाद कोई रस्म होती है ना मायके जाने की? सिया काव्या को देखते हुए, हाँ आज शाम को ही मैं और करण जा रहे हैं। हम कल ही जाने वाले थे पर जीत को कुछ कम आ गया और उस वजह से मानसी नहीं आ पाई, इसलिए आज आएगी वो। उसके आने के बाद मैं और करण भी निकल जाएंगे। फिर दोनों कुछ देर ऐसे ही बात करते रहते हैं। कुछ देर बाद काव्या अपना बैग उठाते हुए चल सिया अब मुझे जाना होगा, मेरा इंटरव्यू का टाइम हो गया है। सिया भी अपने जगह से उठते हुए, हाँ चल मुझे भी निकलना होगा। इतना कहकर दोनों निकल जाते हैं। सिया इस बात से बेखबर कि कोई उसका पीछा कर रहा है, वो अपने धुन में मोल के बाहर निकल जाती है। काव्या कैब पकड़कर वहां से निकल जाती है। उसके जाने के बाद सिया भी एक दूसरी कैब लेकर वहां से निकल जाती है। सिया के कैब के पीछे एक और कार निकालती है। सिया हरन सुनसान सड़क में सिया की कैब चले जा रही थी। उसके पीछे एक कार उसे कब से फॉलो कर रही थी। तभी अचानक से वो कार आकर सिया की कैब को साइड से झटका देती है, जिसे सिया जो अपने फोन में बिजी थी अचानक से हमला होने से वो हड़बड़ा जाती है।
सिया ड्राइवर से ये क्या कर रहे हैं आप, देख कर चलाए ना। कैब ड्राइवर ड्राइव करते हुए मैडम एक दूसरी कार हेम टक्कर मार रही है। कैब ड्राइवर की बात सुन सिया बाहर देखती है जहां एक ब्लैक कार उनके साथ साथ चल रही थी। उसके साथ ही वो कार एक बार और सिया की कैब को झटका देती है। इस बार कैब ड्राइवर कैब संभल नहीं पाता और डायरेक्ट उसकी कार जाकर सामने एक बड़े से पेड़ से टकरा जाती है। सिया का सिर साइड विंड से टकरा जाता है और वो बेहोश हो जाती है। दो घंटे बाद एक गुमनाम घर में एक खाली अंधेरे कमरे में सिया बेड पर बेहोशी की हालत में पड़ी हुई थी। उसके माथे पर जहां चोट लगी हुई थी वहां अब पट्टी बंधी हुई थी कि तभी उस कमरे का दरवाज़ा खुलता है, जिसे अंधेरे कमरे में रोशनी दिखने लगती है। तभी कमरे में एक आदमी आता है और बेड पर पड़ी सिया को देखने लगता है। उसके फेस पर ईविल स्माइल थी। वो लड़का अपने कदम सिया की तरफ बढ़ा देता है। वो लड़का सिया के पास उसके बेड पर बैठ उसके चेहरे के देखते हुए लड़का अपने आप से राज मल्होत्रा जिसे चाहता है उसे हासिल करके रहता है। और तुम तो मेरी जिद और चाहत दोनों हो सिया। राज के फेस पर डेविल स्माइल थी। राज सिया के फेस पर उंगली फेरते हुए बहुत घमंड है ना उस करण ओबरॉय को अपने आप पर, अब मैं देखता हूँ कैसे बचा के ले जाएगा तुम्हें मुझसे। मैं तुम्हें लेकर यहाँ से बहुत दूर चला जाऊंगा जहाँ हम दोनों के अलावा और कोई ना हो। तभी राज का फोन रिंग करता है। राज कॉल आंसर करता है। सामने वाला on call sir jet ready है, हम शाम को निकल सकते हैं। राज सिया के फेस को देखते हुए वहाँ सारी तैयारी करो, हम शाम को नहीं अभी एक घंटे के अंदर वहाँ के लिए निकलेंगे। सामने वाला हैरानी से सर यू अचानक। राज सख्त आवाज़ में जितना कहा है उतना करो, अपना दिमाग ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। इतना कहकर राज कॉल कट कर देता है। राज सिया को देखते हुए अब मैं तुम्हें लेकर कोई भी रिस्क नहीं ले सकता, हमें अभी के अभी यहाँ से निकलना होगा ताकि वो करण ओबरॉय कभी हम तक ना पहुँचे। एक घंटे बाद राज अपनी कार से निकलकर एक ग्राउंड पहुंचता है जहां चौपर खड़ा था। राज सिया को अपने बहों में लिया हुए चौपर के अंदर एंटर होता है। सिया अब तक बेहोश थी। कुछ ही पलों में उनका चौपर वहां से टेक ऑफ हो जाता है। राज चौपर में से पूरे शहर को देखते हुए आज के बाद मुझे और सिया को एक दूजे से कोई अलग नहीं कर पाएगा।
हम दोनों हमेशा हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। ये सब सोचते हुए राज के फेस पर ईविल स्माइल आ जाती है। कुछ ही देर में उनका चौपर जमीन पर लैंड करता है। राज सिया को अपनी बाहों में उठाकर बाहर निकलता है। राज एक लंबी सांस लेकर चारों तरफ देखता है। देखने से ये कोई आयरलैंड दिख रहा था। वहाँ कोई भी नहीं था। तभी वहाँ सामने एक कार आकर रुकती है। राज उस कार में बैठकर सिया के साथ वहाँ से निकल जाता है। कुछ देर में राज की कार एक विला के सामने जाकर रुकती है, जो देखने में ज्यादा बड़ा तो नहीं था पर खूबसूरत था। राज एक बार फिर सिया को अपनी गोद में उठाकर विला के अंदर चला जाता है। दूसरी तरफ करण एक कमरे में बैठा हुआ था। उस कमरे में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। करण की आंखें एकदम सर्द थी। करण के सामने स्क्रीन पर एक तक नजारे गड़ाए बैठा था। करण बेहद खतरनाक आवाज में रघुकुल रीत सदा चली आए प्राण जाए पर वचन ना जाए कहते हुए करण के फेस पर डेविल स्माइल आ जाती है। आइलैंड पर सिया को धीरे धीरे होश आने लगता है। उसके सर में काफी दर्द था। सिया अपना सर पकड़ दर्द में अपनी आंखें खोलती है। आंखें खोलते ही उसे चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा दिख रहा था। सिया अपने आप से ये मैं कहाँ हूँ मैं तो कहते हुए सिया याद करने लगती है। सिया अपने आप से मैं तो कैब में थी और हाँ उसका एक्सीडेंट भी हो गया था उस ब्लैक कार की वजह से, तो मैं यहाँ कैसे, आह मेरा सर। तभी उस कमरे का डोर खुलता है और राज कमरे में एंटर होता है। अंधेरे के वजह से सिया को राज का फेस नहीं दिखाई दे रहा था। सिया घबराते हुए कौन कौन हो तुम और क्यों मुझे यहाँ लाए हो? तभी राज उस कमरे की लाइट्स ऑन कर देता है जिस वजह से पूरे कमरे में रोशनी हो जाती है। सिया राज को वहां देख हैरानी से राज तुम तुम यहाँ कैसे? सिया की बात का राज कोई जवाब नहीं देता, बस डेविल स्माइल करने लगता है। सिया कुछ सोचते हुए एक मिनट कही तुम में तुम थे ना उस ब्लैक कार में, तुम्हारी वजह से मेरा एक्सीडेंट हुआ था ना? राज अपने कदम सिया के तरफ बढ़ते हुए एकदम सही एस सी एच रही हो सिया, ये सब मैंने ही किया तुम्हें पाने के लिए। सिया गुस्से में राज को घूरते हुए ये क्या बदतमीजी है राज, मेरी शादी हो चुकी है, अब तुम मुझे कभी हासिल नहीं कर सकते। राज अपनी लाल आंखों से मैं नहीं मानता कोई शादी वादी, तुम सिर्फ मेरी हो। ऐसे कैसे कोई अचानक से आकर तुम्हें मुझसे दूर कर देगा?
मैंने तुम्हें बचपन से पगलों की तरफ चाहा है, तुम्हारे साथ जिंदगी बिताने के सपने देखे हैं, ऐसे कैसे तुम्हें भूल जाओ। नब्बे राज की दुल्हन सिया। आइलैंड, राज का विला। राज की बकवासें बातें सुन सिया उसे हैरानी से देख रही थी। सिया राज को हैरानी से देखते हुए बोली, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या राज? ये तुम कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो? राज सिया के करीब जाते हुए, दिमाग मेरा सही सलामत है सिया, इसीलिए तुम्हें पाने के लिए मैं को भी हद पार कर सकता हूँ। सिया राज को घूरते हुए, पागल मत बनो राज, मेरी शादी हो चुकी है। राज सिया के करीब जाकर उसके गालों को कसकर पकड़ बोला, शादी तो आज होगी तुम्हारी और मेरी, उसके बाद होगी हमारी सुहागरात, जिसके बाद तुम मुझसे कभी अलग नहीं हो सकती और कोई है एक दूसरे से अलग नहीं कर सकता। सिया की आंखें नम हो गई थी राज के इस बिहेवियर से। राज हमेशा ए उसके सामने काफ़ी पोलाइट और केयरिंग नेचर का रहा था और अचानक उसका ये एग्रेसिव साइड सिया को दर्द दे रहा था। सिया राज की शादी वाली बात सुन गुस्से में कहती है, राज पगलो जैसे बिहेव मत करो, मुझे दर्द हो रहा है, छोड़ो। राज अपनी पकड़ सिया पर और कसते हुए, कभी नहीं, अब मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा। राज सिया के गाल को छोड़ते हुए टेबल की तरफ इशारा करते हुए, शादी का जोड़ा वहां रखा है, पहनो पीरी तैयार हो जाओ, आज ही हमारी शादी होगी, मैं तुम्हें लेकर अब कोई पीरी रिस्क नहीं ले सकता। सिया गुस्से में राज को चिल्लाते हुए, मैं नहीं पहनूंगी कोई जोड़ा, और किस शादी की बात कर रहे हो? मेरी शादी हो चुकी है करण ओबरॉय के साथ, पति है वो मेरा। ये शादी में तो क्या खुद भगवान भी नहीं मानेंगे। सिया ने इतना ही कहा था कि तभी राज एक जोरदार थप्पड़ सिया के गालों पर रसीद देता है, जिस वजह से उसका चेहरा एक तरफ झुक जाता है। राज सिया के बालों को पकड़ उसका चेहरा अपने तरफ करते हुए, खबरदार, अगर एक बार और उस आदमी का नाम अपने जुबान से लिया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सिया के होठों के किनारे से खून बहने लगता है। सिया अपनी लाल आंखों से राज को देखते हुए, करण अब सिर्फ मेरी जुबान पर ही नहीं मेरी तकदीर में भी लिखा जा चुका है। कहाँ कहाँ से उसके वजूद को मिटाओगे, मेरे जिस्म की एक एक रूह में बसा है वो। सिया की ये बात राज को और गुस्सा दिला देती है, जिस वजह से राज एक और थप्पड़ उसके गालों पर जड़ देता है। राज जोर से चीखते हुए, चुप, बिल्कुल चुप, मुझे मजबूर मत करो सिया कि मैं कुछ ऐसा करूं जो मैं नहीं करना चाहता। तुमसा प्यार करता हूं, शादी करना चाहता हूं, इसमें गलत ही क्या है? हमारी शादी तो होने वाली थी ना, हमारे बीच में कौन आया वो करण ओबरॉय, तो गलती उसकी है मेरी नहीं।
उसने मुझसे मेरा प्यार छीना, मेरा सब कुछ छीन लिया और तुम उस लड़के के लिए मेरे सामने दलीलें कर रही हो। राज सिया के आंखों में आंखें डाल, एक घंटे में मुझे तुम इस जोड़े में मिलनी चाहिए वरना तुम्हारी कसम शादी से पहले हमारी सुहाग रात मना के रहूंगा। इतना कहकर राज सिया को झटक वहां से चला जाता है। राज के जाने के बाद सिया बेड में मुंह छिपा कर रोने लगती है। सिया रोते हुए खुद से, करण कहाँ हो, प्लीज़ मुझे यहाँ से ले जाओ, मैं राज से शादी नहीं करना चाहती, प्लीज़ मुझे यहाँ से ले जाओ। एक घंटे बाद राज वापस से उसी कमरे में आता है और गहरी सांस लेकर पूरे कमरे में एक नज़र डालता है। तभी उसकी नज़रें सिया पर जाती है, जो ड्रेसिंग टेबल के सामने दुल्हन के लाल जोड़े में खड़ी थी। हैवी ब्राइडल ज्वेलरी और बिना किसी मेकअप के वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। सिया अपनी आंखों में खालीपन लिए अपने आप को मिरर में देख रही थी। राज अपने कदम सिया के तरफ बढ़ते हुए, वेल मेरी दुल्हन बेहद खूबसूरत लग रही है, कहते हुए राज सिया तक पहुंच जाता है। सिया मिरर में से राज कब देखते हुए, तुम तो ऐसे नहीं थे ना राज, फिर क्यों ऐसा बिहेव कर रहे हो? तुम वो राज नहीं हो जिसे मैं जानती थी, तुम तो कोई और हो। वो राज कभी मेरे चेहरे पर एक अंशु बर्दाश्त नहीं कर पाता था और तुमने मुझे थप्पड़। इतना कहकर सिया चुप हो जाती है, पर अभी भी उसके आंसू बह रहे थे। राज सिया के कमर पर अपने दोनों हाथ रख, इस राज को बनाने वाली तुम ही हो सिया। सिया राज के हाथ अपनी कमर से हटाने की कोशिश करते हुए, छोड़ो मुझे, दूर रहो मुझसे, मेरे करीब आने की या मुझे छूने कोशिश भी मत करो राज। राज सिया के कमर पर अपनी पकड़ और कसते हुए, ये तो बस अभी शुरुआत है, बस एक बार शादी हो जाने दो सिया, उसके बाद तुम्हारे पूरे जिस्म पर सिर्फ और सिर्फ मेरा एहसास होगा। सिया राज से खुद को छुड़वाते हुए, ऐसा कभी नहीं होगा। राज सिया को पलट उसे कमर से पकड़ एकदम अपने करीब करते हुए, बहुत गुरूर है ना खुद पर, अभी मैं तुम्हारा गुरूर तोड़ता हूँ, तुम पर अपनी मोहर लगता हूँ, कहते हुए राज सिया के होठों की तरफ बढ़ने लगता है, जिसे सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है। सिया पीछे होने की नाकाम कोशिश करते हुए, राज छोड़ो मुझे, ये गलत है। पर राज सिया की कोई बात नहीं सुनता। वो अभी भी सिया के होठों की तरफ बढ़ रहा था। सिया अपनी आंखें बंद कर अपनी पूरी हिम्मत लगाकर राज को खुद से दूर धक्का मारती है। अचानक इस धक्के से राज संभल नहीं पता और चार कदम पीछे हो जाता है। सिया नम आंखों से राज को देख रही थी। वही राज खुद को संभल गस में सिया को घूर अपने कदम उसकी तरफ बढ़ाने लगता है। राज को अपनी तरफ आता देख सिया अपने कदम पीछे लेने लगती है।